इससे पहले दोस्तों अगर आप ने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें और घंटी के निशान को दबाना पिल्कुल ना भूले ताके हमारी नई आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे तो चलिए वीडियो शुरू हाई दोस्तों तो हम आ गए हैं अपना नया वीडियो लेके आज हम बनाएंगे चिकन इसकीन पारा था तो पराठे के अंदर जो भरना है उसकी हम कर लेते हैं तैयारी चिकन इसकीन हम पीस के रख लिए हैं और ये हम डाल दिये थोड़ा दीरा और फिर हम डाल देंगे प्याज प्याज अपने हिसाब से डाल सकते हैं जितना मन तुछा दीरा हो जाए तो मैं प्याज जालू हो गया तो हम चलाने वाला लाना भूल गए है अब हम उसे लेने जाएंगे जुना रहा है प्याज इसमें थोड़ा सा प्याज भून जाए तो फिर हम डालेंगे चिकन इसकीन और मसाला यह रहा हमारा चिकनी स्कीन जो हम पीस्ट के रखे थे अब इसको हम इसमें डाल लेते हैं अब बहुती हो गया है अब कर दोड़ा तेल छोड़ेगा इसको अच्छे से पकाना है यह रहा हमारा चिकनी स्कीन जोना रहा है फुरब पक जाए तो उसके बाद हम डालेंगे मसाले हमारा चिकनी स्कीन घुना रहा है साथ में पराठे के साथ जो खाएंगे सबजी उसकीरी तयारी कर लेते हैं दोनों साथ साथ अब हम डालते हैं इसमें थोड़ा नम्माक स्वाद अनुसार डालें यह रहा लाल मेच पॉडर तीखा अपने मर्जी का डालेंगे जीरा पॉडर धनिया पॉडर चिकन मसाला अब इसे हम अच्छे साथ सुखाएंगे इसमें हमने पीसा है प्याज और टामाटर प्याज हो रहा है इसमें हम डालेंगे आद्रक लैसून का पेस्ट शूच्ट शूच्ट एक साथ पर जाएगा, यह हुद्या, यह हुद्या, यह हमारा पॉर्ट, कलेजी काटेंगे, पोट को काटेंगे, यह हमारा पर कटे है, यह हमें इसको काट लेते हैं, बहुत बड़ा बड़ा है धोके राखे हूए है, बस कटना बाती है, यह देखें कट रहा है कच और कच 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 कटेगा कच इसमें आवाज नहीं आ रहा है इसलिए हम अपने मुझ से निकाल रहा है आवाज कच और यह कच और यह कच वाओ अच्छाइब नहीं आपने मुझ से निकाल रहा है यह दो तीन टूड़े हो गए हैं बेचारे चोड़ देती हूं इसको पाट लेती हूं यह कट गया है अधिम इसमें इसमें डाल देंगे एक आली के साथ ताकि मसाला थोईलेट में डालेंगे इसको चला लेते हैं और हमारा यह भी तयार हो गया है यह हमारा तयार हो गया है इसको हम निकाल लेते हैं जज़ क्राट केके से लेते हैं तो मुझे आलें इसको बेचार बुदेते हैं जो क्रहों तो मुझेते हैं एक भुतान मैंने गालें था जाएं मेरे के शो गया हमारा ये चिकन एकिन तयार तो हम एकेस करें समर्मस्टाने डाल देते हैं जैसे पहले डालेंगे मिर्ची पॉडर आपको जितना तीखा खाना हो डाल सकते हो फिर हल्दी पॉडर आप अपने अंदाजे से डाल सकते हो जीरा पाड़ थनिया पाड़ थनिया पाड़ थनिया पाड़ अब नमक डाल देते हैं इसमें चिकन मसाला डालेंगे पर बाद में नमक आप स्वाद अनुसार डालें अच्छे से मिक्स कर लें इसके बाद पूले का आच करें धीमा और इसे लगा दे धकन पके तेल छोड़ दिया है वोट कलेजी और आलो का मसाला करी अच्छे से पग गया है अच्छे से पग गया है उसे हमारे मसाले ने तेल छोड़ दिया है अब इसको हम पानी डाल देंगे ताकि पोर तोकड़े होते हैं पकने के लिए और आलो ताकि पग जाए एक ग्लास पानी डाल दो अब आराम से पकेगा तब तक हम अपने इसकीन इसकीन पराठे की तयारी करेंगे अच्छे से कट्था करेंगे अच्छे से गठा तर इसको थोड़ा सा भर लेंगे आप अपनी मर्जी से जितना बनना चाहों भर सकते हो इसको अच्छे से करके पैक कर देना है यह ऐसे हम सारे बना के रखेंगे जितना बन जाए लगबर हमारे सब भर रहे हैं दो हीटो बाकी है यह दोठों में भर लेते हैं फिर हम बेलना और सेखने का काम सुरू करेंगे आज बहुत गर्मी है यहां पंखा चल नहीं रहा है यह हमारा लास्ट इसको हम तवा चड़ा देते हैं ताकि गरम हो जाए अभी तेल लाना बाकी है यह आखरी बना लूँ उसके बाद जाते हैं तेल लेने सब्सक्राइब करेंगे अज़ी तैयार हो गया है आलू पक रहे हैं लगभक आलू पकी गया है थोड़ा सावर पकांगी फिर इसको बंद कर दूंगी अज़ी करेंगे हैं अज़ी करेंगे इसके इनका पराठा पहली बार बना रही हूं कितना काम्याब होता है देखते हैं वैसे हर चीज तो इस्पेरिमेंट करते रहना चाहिए ताकि आप किसी चीज से पीछे ना रहो और हमारी आरत नहीं है किसी चीज से पीछे रहने की हमने बेल लिया है सब तरफ से निकल गया है और इसको हम तब हमें डाल देते हैं चर्ण यह बेलने में दिक कर जाता है पर हमको इसको वेलना ही पड़ेगा यह ऐसे चीकन इसकीन है अच्छे से पिसाता नहीं है इसलिए ऐसे होता है फिर भी हमारा बिला गया है अच्छे से यह भी सिका रहा है सिक जाओ बच्छे यह प्रवाजा ले रहती हूं यह फूलने वाला है पर बहुत जगे से छेड़ है इसलिए यह नहीं पूलेगा हमारी सबजी पक गई थी इसलिए अब हम कर देंगे इसका छूला बन यह बन गया यह देखिए कितना पढ़िया बना है आप भी एक बार बनाएं और खा के देखें चिकन इसकीन पराठा कैसे लगता है यहां हजी मचाग चल रहा है क्योंकि गर्मी बहुत है मेरा बेटा कैमरा मेन बना है कैमरा समालता है और मेरे हजबन तवा समाल लिये हैं और मैंने चक्की बिल्ला समाल लिया है अब हम एक बार में सब बना लेंगे उसके बाद मिलते हैं तो दोस्तों हम आपको टेस्ट करके बता दे हमाई सब्जी कैसी बनी है ज्यादा नहीं थोड़ा सा खाऊंगी यह रही मेरी सब्जी और यह जाएगा अब गरम गरम पर अथा जल्दी दो जल्दी दो उमें एक भूख लगा है जल्दी दो जल्दी दो जल्दी गरम गरम चिकनी स्कीन पाराटा और पोट की सब्जी खाते हैं अब मजा करके जल्दी दोस्तों थोड़ा से ठंडा होने देती हूं तो हम खाएंगे गरम-गरम सब्जी भी अच्छी बनी है और पराठा तो गरम-गरम अच्छी लगता है मुमी बहुत गरम है मजा हो यो तो दोस्तों मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में मैं खा लेती हूं तब तक के लिए बाई-बाई कर दो